हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम आपसे डिस्कस करने वाले हैं इस विला के बारे में। हम आपसे फ्रेंड्स इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। ये हमारे पास अपना आज का एक शानदार विला का डिज़ाइन है, कोठी का डिज़ाइन है। ये जो फ्रेंड्स हमारा घर है 37 फीट 6 इंच बाई, इसका ये जो फ्रंट है 37 फीट 6 इंच है, जो कि इसका ईस्ट फेसिंग का प्लॉट है। ईस्ट फेसिंग के अकॉर्डिंग हमने इसको डिजाइन किया हुआ है। और लेंथ की बात करें तो 45 फीट हमारे पास इसकी लेंथ है, 45 फीट हमारे पास इसकी गहराई है, 37 फीट 6 इंच इसकी चौड़ाई है। तो इसमें ये हमारे पास अपना आज का एक शानदार ईस्ट फेसिंग का 4 रूम का ये हमारा मॉडल है। तो ये फ्रेंड्स हमारे पास अपना एलिवेशन डिज़ाइन है। एलिवेशन डिज़ाइन आप अच्छे से देख सकते हैं। और ये जो फ्रेंड्स हमारा डिज़ाइन है, ये डिज़ाइन हमने तैयार किया है राहुल पटेल जी के लिए, जो कि बनारस के रहने वाले हैं। उन्हीं की रिक्वायरमेंट के हिसाब से और उन्हीं के लिए ये फ्रेंड्स हमारा आज का मॉडल है। तो फ्रेंड्स हम आपको लेके चलते हैं इस डिज़ाइन के थ्री डी मॉडल की तरफ। ये फ्रेंड्स हमारे पास अपना थ्री डी में डिजाइन है, थ्री डी मॉडल है। तो इसमें आप देखेंगे कि ये हमारे पास इसका फ्रंट है जो कि 37 फीट 6 इंच का है। और यदि हम इसके पूरे प्लॉट की विड्थ की बात करें तो 3 फीट हमारे पास इसके लेफ्ट साइड में है और 4 फीट हमारे पास इसके राइट साइड में स्पेस रहेगा। और इसका जो बैक साइड है, बैक साइड में अपनी प्रॉपर्टी है, तो बैक साइड में पूरा स्पेस रहने वाला है। बाकी फ्रंट में भी अपनी ही जगह है, फ्रंट में भी हमने यहाँ पर ये ओपन इसको दिखा हुआ है। इसमें आप देखेंगे फ्रेंड्स हमारा जो डिजाइन है, इसका ये जो लुक है, एक विला का लुक दिया हुआ है। इसमें हमारी जो फिनिशिंग हुई है, जो मोस्टली वर्क हुआ है, ये हमारा मोस्टली वर्क हमारा पूरा ही टाइल वर्क में हमने इसको किया हुआ है। ये हमारे पास में टाइल की फिनिशिंग दी हुई है, ये हमने टाइल की फिनिशिंग दी हुई है। या फिर आप इसको स्टोन का यूज करके करना चाहें तो स्टोन की फिनिशिंग भी आप इसमें दे सकते हैं। रेलिंग की बात करें तो हमारे पास इसमें एमएस की रेलिंग का इसमें यूज हुआ है, एमएस की रेलिंग है। यहाँ पर हमारे पास ये सीएनसी कटिंग में जाली का डिजाइन है और फ्रंट में भी हमारे पास सीएनसी कटिंग में ये जाली का डिजाइन रहने वाला है। तो ये हमारे पास फ्रेंड्स इसका फ्रंट का लुक है, ये हमारे पास रहने वाला है इसका, ये हमारे पास इसके लेफ्ट साइड का डिजाइन है, लेफ्ट साइड का लुक है। ये हमारे पास इसके बैक साइड का लुक रहने वाला है और ये हमारे पास के राइट साइड का लुक रहने वाला है। तो जो इसका डिजाइन है वो हमारे पास अपना फ्रंट में और राइट में रहने वाला है। बाकी हमारा जो लेफ्ट साइड है और बैक साइड है, यहाँ पर हमारा एक नॉर्मल सा व्यू हमारा ये मिलने वाला है। बाकी आप देखेंगे हमारे पास ये ममटी का डिजाइन रहने वाला है, ये हमारी ममटी रहेगी कुछ इस तरीके से हमारे पास ये ममटी का डिजाइन है। तो ये फ्रेंड्स हमारे पास अपना एलिवेशन है। हम आपको लेके चलते हैं इस डिजाइन के थ्री डी प्लानिंग की तरफ। ये फ्रेंड्स हमारे घर का अंदर का थ्री डी प्लान है। तो इसमें आप देखेंगे कि हमारे घर की जो एंट्री है, हमने घर के अंदर जो एंट्री दी हुई है वो सबसे पहले अपने इस बरामदे में रखी हुई है। ये हमारे पास अपने घर का बरामदा है, ये हमारे पास घर का बरामदे का डिजाइन है। और बरामदे से ही हमने घर के अंदर जाने के लिए यहाँ पर अपना एक मेन डोर रखा हुआ है। ये हमारे घर का मेन डोर रहेगा, इस डोर से ही हम अपने घर के अंदर एंटर करने वाले हैं। ये फ्रेंड्स आपको जो डोर दिखाई दे रहा है, इस डोर से हम जाने वाले हैं अपने ड्राइंग रूम के अंदर, मीन्स के गेस्ट रूम के अंदर। ये हमारे पास अपना ड्राइंग रूम रहेगा। ड्राइंग रूम के अंदर आप देखेंगे कि इसमें हमारे पास दो बड़े साइज की विंडो मिलने वाली है। तो दोनों विंडो से हमारे अपने इस ड्राइंग रूम का अच्छे तरीके से वेंटिलेशन होता रहेगा। ये हमारे पास अपना ड्राइंग रूम का फ्रेंड्स डिजाइन रहने वाला है।
इसमें फ्रेंड्स प्लान में आगे बढ़ेंगे तो आप देखेंगे कि हमारे पास ये मिलने वाला है अपना एक लिविंग एरिया, लिविंग साथ में हमारा डाइनिंग एरिया यहाँ पर ये मिलने वाला है। इसमें हमारे पास एट सीटर डाइनिंग टेबल का डिजाइन, साथ में हमारे पास यहाँ पर ये फॉर्मल सॉरी इनफॉर्मल एरिया रहने वाला है, जिसमें हमारे पास ये सोफा की सिटिंग रहेगी। फॉर्मल हमारे पास यहाँ पर रहेगा, जैसे कि कोई गेस्ट वगैरह आता है तो गेस्ट वगैरह के लिए हम यहाँ पर बैठा सकते हैं। बाकी जनरली हमें यूज करना है, अपनी फैमिली के लिए यूज करना है तो हम अंदर भी, घर के अंदर भी सोफा की सिटिंग रख सकते हैं। ये फ्रेंड्स हमारे पास रहने वाला है किचन का डिजाइन, जो कि साउथ ईस्ट में हमारा किचन रहेगा। ये हमारा किचन का डिजाइन है। किचन के अंदर हमें यहाँ पर विंडो मिलेगा, तो इस विंडो से ही हमारे अपने इस किचन का भी अच्छे तरीके से वेंटिलेशन होता रहेगा। किचन के लिए फ्रेंड्स हमने अटैच किया हुआ है स्टोर रूम के साथ में और यूटिलिटी एरिया के साथ में। हमारे पास अपना ये एक स्टोर रूम रहेगा, साथ में हमारा एक यूटिलिटी एरिया मीन्स की वॉश एरिया, जिसमें हम रखेंगे अपने जो बर्तन वगैरह जो वॉश करना है वो हम अपने एक अलग रूम के अंदर करने वाले हैं। ये फ्रेंड्स हमारे पास स्टेयरकेस का डिजाइन रहने वाला है। यहाँ से जाने वाले हैं हम अपने फर्स्ट फ्लोर पे। ये हमारे पास अपना स्टेयर्स रहेगा, जो कि हमारे पास है साउथ डायरेक्शन में स्टेयरकेस का हमारा डिजाइन रहने वाला है। प्लान में आगे बढ़ेंगे, आप देखेंगे फ्रेंड्स हमारे पास यहाँ पर मिलने वाला है एक मास्टर बेडरूम का डिजाइन, जो कि साउथ वेस्ट में रहने वाला है। रूम के अंदर हमें दो विंडो भी मिलने वाली है, तो दोनों विंडो से हमारे अपने इस रूम का अच्छे तरीके से वेंटिलेशन होता रहेगा। ये हमारा मास्टर बेडरूम का डिजाइन है। मास्टर बेडरूम के लिए हमने अटैच किया हुआ है टॉयलेट के साथ में। ये हमारा अटैच टॉयलेट रहेगा और ये जो हमारा टॉयलेट है, इस टॉयलेट के अंदर हमने बाथिंग एरिया को और टॉयलेट सीट दोनों को इसके अंदर भी हमने कंबाइंड ही रखा हुआ है। यहाँ पर फ्रेंड्स हमें मिलने वाला है एक और बेडरूम, जो कि ये भी हमारा मास्टर बेडरूम रहने वाला है। यदि आप इसको मास्टर बेडरूम नहीं यूज करके नॉर्मल बेडरूम यूज करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं। इसके अंदर भी हमें ये दो विंडो मिलने वाली है, तो दोनों विंडो से हमारा इस रूम का भी अच्छे तरीके से वेंटिलेशन होता रहेगा। ये जो हमारा बेडरूम है इसके साथ में अटैच टॉयलेट मिलने वाला है। ये हमारा अटैच टॉयलेट रहेगा, जो कि इस वाले बेडरूम से हमने अटैच रखा हुआ है। और ये फ्रेंड्स हमारा जो टॉयलेट है, इस टॉयलेट को यदि हम कॉमन रखना चाहें, जैसे अभी हमने अटैच किया हुआ है, और इसको यदि हम कॉमन करना चाहें तो घर के अंदर से यहाँ से एक डोर दे सकते हैं, जिससे घर के फैमिली के जो मेंबर हैं या फिर गेस्ट वगैरह हैं इस टॉयलेट को यूज कर सकते हैं, जो कि घर के अंदर से इसको आसानी से यूज कर पाएंगे। यहाँ पर फ्रेंड्स हमें मिलने वाला है अपने थर्ड नंबर का बेडरूम। ये हमारे पास अपना तीसरे नंबर का बेडरूम रहेगा और इस बेडरूम के अंदर भी हमें यहाँ पर एक विंडो मिलेगा, तो इस विंडो से ही हमारा अपने इस बेडरूम का भी अच्छे तरीके से वेंटिलेशन होता रहेगा। तो कुछ इस तरीके से ये हमारे पास अपना थ्री डी में प्लान है, जिसके अंदर हमारे पास ये चार रूम है, जिसमें से तीन बेडरूम है, दो टॉयलेट है, स्टेयर है, बड़े साइज का लिविंग और डाइनिंग एरिया है, किचन है, किचन के साथ में स्टोर रूम और यूटिलिटी एरिया है। फ्रंट में हमारे पास एक बड़े साइज का ये हमारा बरामदा है। तो ये हमारे पास अपना आज का थ्री डी में प्लान है, जो कि अच्छे से क्लियर हो गया होगा। और ये हमारे पास अपना एलिवेशन डिजाइन है, जो कि मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। तो काफ़ी शानदार मॉडल है, शानदार हमारा डिजाइन है। तो ये फ्रेंड्स हमारा जो डिजाइन है, डिजाइन आपको कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो फ्रेंड्स फिलहाल की वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मुझे उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपने वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक भी कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट प्लानिंग के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।